आज मैं आपसे बात करने आई हूँ कि सोनोग्राफी या ultrasound हम Fertility ट्रीटमेंट्स या Infertility में कहाँ यूज़ करते हैं और कैसे यूज़ करते हैं। तो ये है ultrasound मशीन और इसके दो प्रोब होते हैं, एक होता है transvaginal ultrasound probe और एक होता है trans abdominal ultrasound probe. जब आप किसी भी Fertility स्पेशलिस्ट के पास जाते हैं तो सबसे पहले वो आपकी एक सोनोग्राफी करते हैं जो कि किया जाता है transvaginal ultrasound probe से। अब जो है ये हम क्यों करते हैं? ये हम करते हैं ताकि हम आपके गर्भाशय को देख सकें, आपकी ट्यूब्स को देख सकें और आपकी ovaries को देख सकें। जनरली जो ट्यूब्स होती हैं वो ultrasound पे विजिबल नहीं होती हैं। जब ये विजिबल हो जाती हैं मतलब इनमें कोई खराबी है, इनमें कोई इन्फेक्शन हो चुका है, पानी भर चुका है, तभी जो ट्यूब्स होती हैं वो ultrasound पे दिखने लग जाती हैं। जब हम ovaries और uterus को देखते हैं तो हम देखने की कोशिश करते हैं कि कहीं uterus या आपके गर्भाशय में कोई फाइब्रॉइड या पॉलिप तो नहीं है, कोई गांठ तो नहीं है, या आपकी ovaries में या अंडाशय में कोई गांठ तो नहीं है। ये सब चीज़ों को देख के हम एक डायग्नोसिस बनाते हैं। अब ये transvaginal ultrasound probe और किस चीज़ों में यूज़ होता है जब हम Fertility ट्रीटमेंट करते हैं? एक होता है follicular monitoring. Follicular monitoring में हम ये transvaginal ultrasound probe use करते हैं। हम इसको आपके जब अंडे निकाले जाते हैं IVF प्रोसीजर में उसमें भी यूज़ करते हैं, जिसको हम एग रिट्रीवल या oocyte रिट्रीवल बोलते हैं। तब हम इस transvaginal ultrasound probe की मदद लेते हैं। जब हम डायग्नोसिस करते हैं तो इमेज या जो पिक्चर होती है वो transvaginal ultrasound से बेहतर आती है। अब ऐसा नहीं है कि trans abdominal ultrasound हम नहीं यूज़ करते हैं, trans abdominal ultrasound probe भी की भी हम मदद लेते हैं। ये हम कब लेते हैं? जबकि आपकी जो दाम्पत्य जीवन है वो पूरी तरह से कंप्लीट नहीं हुआ होता है, तब हम trans abdominal ultrasound की मदद ले सकते हैं। जब एक औरत जो है वो कंफर्टेबल नहीं है ये transvaginal ultrasound करवाने के लिए, तब हम trans abdominal ultrasound का यूज़ करते हैं, जिसमें हम डायग्नोसिस और follicular monitoring दोनों कर सकते हैं, लेकिन इनकी इमेजेस या पिक्चर्स इतने क्लियर नहीं होते हैं जितने हमें चाहिए होते हैं। Trans abdominal ultrasound जब हम ultrasound गाइडेड IUI या हम embryo transfer भी जब करते हैं तब ये हमारी बहुत मदद करते हैं। तो आज आपको ये समझ में आया होगा कि हम ultrasound Fertility ट्रीटमेंट्स में कैसे इस्तेमाल करते हैं। Thank you.